Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. तो आज मैं आपको बताऊंगी gas cutting safety के बारे में। gas cutting जब हम करने जाते हैं तो JSA कैसे बनाते हैं, कैसे ऐसी सेफ्टी प्रिकॉशंस लेते हैं जिनकी वजह से जो भी gas cutting कर रहा है उसको कोई भी हार्म ना हो। तो इसके लिए हम जॉब सेफ्टी एनालिसिस कैसे करेंगे वो सारी चीज़ें आज मैं आपको बताऊंगी, और साथ ही हम कैसी सेफ्टी रखते हैं जब भी gas cutting करते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो देखिए, JSA का काम ही है एनालाइज करना वहाँ पे कितना हैजार्ड है और रिस्क कितना हो सकता है उसको कंट्रोल करना, ठीक है। तो जब gas cutting कर रहे हैं तो हो सकता है बड़े से बड़े हैजार्ड्स वहाँ हैं हैं वहाँ पे, और हो सकता है एक्सीडेंट भी हो जाए। तो इसलिए अब इसके लिए जब JSA बनाएंगे हम तो उसमें क्या-क्या नोटिस करेंगे, ठीक है। जब JSA हम सारा चेक कर लेते हैं, JSA जॉब एनालिसिस जब हम कर लेते हैं, जॉब सेफ्टी एनालिसिस, उसके बाद हम वर्क परमिट इशू करते हैं, तब कोई भी वहाँ वर्क कर सकता है। तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले तो हम देखेंगे gas cutting में, सबसे पहले हम देखेंगे कैसे सेट किया जाता है, ठीक है। सेट्स कैसे होते हैं उसके, उसके gas cutting के जितने भी सेट हैं उनके बारे में पता होना चाहिए, क्या-क्या चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। अब हैजार्ड क्या है वहाँ पे हमें वो पता होना चाहिए, और प्रिकॉशन हम कैसे ले सकते हैं वो पता होना चाहिए। रिस्क असेसमेंट हमें पता होना चाहिए किस तरीके की रिस्क हो सकती है, ठीक है। अब देखिए gas cutting कर रहे हैं, मान लीजिए वहाँ पे कोई भी फ्लेमेबल मटेरियल रखा है और आप कर रहे हैं gas cutting, तो एक्सप्लोजन तो हो सकता है ना, क्योंकि उसमें से जो स्पार्क निकल रही है उसकी वजह से एक्सप्लोजन हो सकता है। मान लीजिए उसमें जो भी आप कटिंग कर रहे हैं स्पार्क जनरेट हुआ और वहीं पे पास में आपके कोई भी फ्लेमेबल मटेरियल रखा है तो आग लग सकती है। तो ये सारी चीज़ें हमें पता होना चाहिए। जहाँ भी हम कटिंग कर रहे हैं तो हमें देखना होगा कि यहाँ आसपास ऐसा कोई मटेरियल तो नहीं है जिसकी वजह से आग लग जाए, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमें खुद ही एनालाइज करना उस चीज़ को कि कोई भी ऐसा मटेरियल वहाँ आसपास ना हो। अब देखिए, जब भी हम gas cutting कर रहे हैं तो हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा। कभी भी gas cutting सेट को कभी भी जहाँ ग्राइंडिंग की जा रही हो वहाँ नहीं रखना चाहिए, और वेल्डिंग की जा रही हो ऐसी जगहों पर नहीं रखना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमको ध्यान रखना होगा जहाँ भी हॉट वर्क चल रहा है हाइट पर, वहाँ हमें अवॉइड करना चाहिए इसको, ठीक है। उसके बाद जब भी हम gas cutting कर रहे हैं तो हमें अपने पास बकेट या कोई फायर एक्सटिंग्विशर रखना चाहिए, ठीक है। जिससे क्या होगा, पानी भरी हुई बकेट रखी होगी, मान लीजिए इन केस अगर थोड़ी सी भी आग लगना शुरू होती है तो हम क्या कर सकते हैं, उसे बुझा सकते हैं। तो ऐसी चीज़ें ध्यान रखनी होंगी जब भी gas cutting कर रहे हैं, ऐसी चीज़ें हमें नहीं करनी चाहिए। क्या नहीं करना चाहिए, जो भी gas cutting सेट है वो आपको कभी भी वेल्डिंग जहाँ हो रही है वहाँ नहीं रखना चाहिए, हाइट पर अगर काम चल रहा है तो उसके नीचे gas cutting नहीं करनी चाहिए, ऐसी चीज़ों पे आपको ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। और जब भी आप gas cutting कर रहे हैं तो फायर एक्सटिंग्विशर या बकेट वाटर से फिल की हुई वहाँ रखनी चाहिए अपने पास। अब सबसे पहले तो ये सारी चीज़ें तो हमें ध्यान रखनी होंगी, पर उससे पहले हमें रिस्क असेसमेंट करना होगा उस वर्क प्लेस पे जहाँ भी आप काम कर रहे हैं, जहाँ भी आप काम करने जा रहे हैं उस एरिया का आपको वर्क परमिट होना चाहिए, ठीक है। अब वर्क परमिट तो तभी मिलेगा ना जब आप पूरा JSA वहाँ मेंटेन कर देंगे, जो भी आप gas cutting सेट ले रहे हैं वो अच्छी कंडीशन में है या नहीं, जो भी gas cutting कर रहा है वो प्रॉपर पीपीई पहना है या नहीं, सारी चीज़ें हमारे पास अवेलेबल हैं या नहीं, ये तभी होगा ना जब हम JSA बनाएंगे, ठीक है। तो हमारे पास रिटर्न एक डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए कि हमने इस तरीके से अपने यहाँ की G JSA details maintain की हैं और उसके बाद वर्क परमिट इशू होगा उस जगह के लिए, तभी आप काम कर सकते हैं, ठीक है। ये इसलिए किया जाता है ताकि जो भी आप काम कर रहे हैं वो बिल्कुल तरीके से किया जाए, स्टेप बाय स्टेप किया जाए और कोई भी काम करने में कोई भी केयरलेसनेस ना हो, ठीक है। तो इसमें यही दिया हुआ है उस काम को करने के लिए permit to work and job safety analysis भी होना ज़रूरी है, ठीक है। जो भी आपको ऑपरेट कर रहा है, जो भी आपका ऑफिसर है वहाँ पे, इंजीनियर है, जो भी है, तो वो आपको रिटर्न परमिट सिस्टम बताएगा जॉब सेफ्टी एनालिसिस कैसे करना है हॉट वर्क, ठीक है। हॉट वर्क के अंदर ये आता है gas cutting, तो ये आपको ध्यान रखना होगा इसमें। साथ ही ये काम जो भी आप gas cutting का कर रहे हो वो सुपरविजनिंग के अंडर में होना चाहिए, जैसे कि कोई आपको बता दे या फिर जो इंसान gas cutting कर रहा है उसको पहले से ही वो ट्रेंड हो इस काम में तो वो कर सकता है। तो ये सारी चीज़ें JSA के दौरान देखी जाती हैं, तभी वर्क परमिट इशू किया जाता है और इसकी डिटेल्स भी प्रोवाइड कराई जाती हैं कि जी हमारे यहाँ इस तरीके से gas cutting कराई जाती है, बिल्कुल सेफ्टी के साथ कराई जाती है। अब देखिए बैकफायर का इसमें बहुत ही डर रहता है। क्या होता है जब भी gas cutting कर रहे हैं तो क्या होता है, वो गैस और फ्यूम्स की वजह से हो सकता है आग लग जाए, ठीक है। तो बैकफायर होने का डर रहता है इसमें। तो हम क्या करते हैं उसके लिए हम फ्लैशबैक अरेस्टर लगाते हैं, ठीक है, क्योंकि उससे कुछ फ्लैशेस निकलते हैं जिसकी वजह से आग लग सकती है, ठीक है। क्यों निकलते हैं ये? क्योंकि जो डर्ट और डस्ट जो है वो क्या होती है, सिलेंडर ब्लॉक के होल से जब बाहर आती है तो उसमें से हाई प्रेशर के थ्रू क्या फ्लो आउट होता है, acetylene होता है फ्लो, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इन्फ्लेमेबल गैस मिक्सचर निकलता है और हो सकता है वो एक एक्सप्लोजन का चांस बना सकती है। जो उसकी टॉर्च जो रहती है gas cutting में, एक टॉर्च रहता है वहाँ पे, उसके कारण जब भी मतलब उससे gas cutting की जाती है तो उसके थ्रू अगर बैकफायर हो जाए तो ये डर की बात होती है, तो हम उसके लिए फ्लैशबैक अरेस्टर लगाते हैं, वो मैं आपको बताती हूँ।
ये देखिए फ्लैशबैक अरेस्टर लगाया जाता है, जो जो कि क्या है, इस तरीके की चीज़ से हमें बचाता है। कोई भी ऐसी आग लगने का, एक्सप्लोजन होने का डर जो है वो ख़त्म हो जाता है इसको लगाने के बाद, ठीक है। ये देखिए, इसमें आपको ये टॉर्च लाइट दिखेगी, फ्लैशबैक अरेस्टर हमने लगा रखा है, ठीक है। इसमें ये बिलो पाइप है, नीचे नोज़ल है, ठीक है। इस तरीके से इसके सारे पार्ट्स जैसे फ्लेक्सिबल हॉज है, ठीक है, सिलेंडर है, ये फ्लैशबैक अरेस्टर ये एक और लगा हुआ है, यहाँ पे प्रेशर गेज है। इस तरीके का ये पूरा एक gas cutting सेट होता है, जिसमें फ्लैशबैक अरेस्टर अगर हम लगाते हैं तो क्या होता है, कोई भी ऐसी जो भी वहाँ से फ्लैश अगर जनरेट हो रहा है जिसकी वजह से आग लग जाए तो उससे हम बच सकते हैं। तो gas cutting जब भी हम कर रहे हैं तो उसमें हमें थोड़ी सी छोटी बातों का ध्यान रखना होता है। अगर हम इस तरीके से gas cutting करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, ठीक है। और JSA जो भी आपके यहाँ मेंटेन कराया जा रहा है उसको फॉलो अगर आप करते हैं, इस तरीके से ये JSA बनता है gas cutting के लिए कि आपको हर एक काम इस तरीके से करना होगा तभी वर्क परमिट मिलता है। जो भी आप वर्क कर रहे हैं, क्या वो एरिया सेफ़ है या नहीं, जो भी आप सेट यूज़ कर रहे हैं वो सेट जो है वो ठीक से मेंटेन है या नहीं, बाकी उसमें फ्लैशबैक अरेस्टर लगे हुए हैं या नहीं, ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद ही आप gas cutting कर सकते हैं। तो आज ये आपको मैंने gas cutting के ऊपर बताया JSA जॉब सेफ्टी एनालिसिस कैसे करें। So thank you.